दोस्तों, आज हम मॉडर्न हिस्ट्री बताने जा रहे हैं, लेकिन वर्ल्ड मैप से बताएँगे आज। दोस्तों, आज सिर्फ हम बताने का काम करेंगे, लिखाने का काम नहीं करेंगे। दोस्तों देखिए, ये है अरब क्षेत्र, ये है यूरोप क्षेत्र, ये हो गया अफ्रीका का क्षेत्र हो गया, ये अपना प्यारा सा इंडिया हो गया, प्यारा सा इंडिया हो गया। लेकिन दोस्तों लोग बोलते हैं कि इंडिया की खोज चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में और वास्को डिगामा ने किया था, यानी चौदह सौ अंठानवे में वास्को डिगामा ने किया था, लेकिन ऐसा बात नहीं है, इंडिया भुलाया हुआ नहीं था। यानी वास्को डिगामा जो था, जहाँ से आया था वहाँ कहीं एक व्यक्ति था जिसका नाम था सिकंदर, जो कि तीन सौ छब्बीस बीसी में ही इंडिया आ चुके थे। यानी यूरोप क्षेत्र से और इंडिया क्षेत्र में, इंडिया जगह में बहुत व्यापार हुआ करता था, यानी इंडिया बहुत अमीर हुआ करता था, यानी सोने की चिड़िया इसीलिए कहा जाता था। यानी यूरोप के जो यूरोप के वासी लोग था, यानी यूरोप के रानी जो थी सब, वो रेशम के कपड़े पहना करता था और रेशम जो जाता था वो इंडिया से जाता था, और रेशम का कपड़ा के जगह पर वो यूरोप के वासी लोग सोना इंडिया को दिया करते थे, क्या सोना दिया करते थे। लेकिन दोस्तों वो ये अरब क्षेत्र है, ये अरब क्षेत्र बहुत मरुभूमि जगह है, यहाँ के व्यक्ति को खाने के लिए नहीं मिलता था, यानी यहाँ के व्यक्ति बहुत गरीब और निर्धन हुआ करते थे, लुटेरों लोग हुआ करते थे, भूखे और अति होने के कारण, अशिक्षित होने के कारण। अरब क्षेत्र में एक व्यक्ति जन्म लिए जिनका नाम था पैगंबर मोहम्मद साहब, यानी पैगंबर मोहम्मद साहब को और नाम से जानते हैं, यानी हजरत साहब भी बोलते हैं, बोलते हैं। वो जन्म हुआ था उनको 570 ईस्वी में, यानी अरब क्षेत्र के मक्का जगह में हुआ था। कहाँ? मक्का जगह में हुआ था। तो यहाँ कुछ दिन के बाद वो पैगंबर मोहम्मद साहब ने सोचे कि ये जो है मरुभूमि है, यहाँ के लोग गरीब हैं, उनको हम अमीर बनाने का काम करेंगे। क्या अमीर बनाने का काम करेंगे, लेकिन कैसे? यानी इन ये जो है कुछ दिन के बाद जिब्राइल नाम का एक व्यक्ति था, वो बुक ला कर दिया। किनको? पैगंबर मोहम्मद साहब को। और बुक पढ़कर, यानी बुक को अध्ययन करके ज्ञान के प्राप्ति हुआ। या हीरा नाम का एक गुफा था, वहाँ उस गुफे में जाकर पैगंबर मोहम्मद साहब ने पढ़ाई की, यानी अध्ययन की, और अध्ययन कर कर क्या ज्ञान के प्राप्ति हुआ। और ज्ञान के प्राप्ति होने के कारण क्या एक धर्म की स्थापना की। क्या एक धर्म की स्थापना की, उस धर्म का नाम अब क्या है? इस्लाम धर्म। वो उस टाइम वो भी इस्लाम है, यानी वो धर्म की स्थापना किए, उस धर्म को क्या कहा जाता है? यानी इस्लाम धर्म बोलते हैं। उस धर्म में मुस्लिम लोग हुआ करते हैं। क्या मुस्लिम लोग हुआ करते हैं? यानी दोस्तों देखिए, अब जो पैगंबर मोहम्मद साहब के सपना था कि हम जो अरब क्षेत्र है, अरब क्षेत्र है, उन जगह के व्यक्ति को हम अमीर बनाने का काम करेंगे। लेकिन देखिए कैसे पैगंबर मोहम्मद साहब का एक शर्त था, यानी यहाँ के मक्का के जगह को क्या बोले कि एक हमारा शर्त मानना पड़ेगा। तो यहाँ के लोगों को बोले कि क्या शर्त है, तो पैगंबर मोहम्मद साहब ने बोले कि आप लोग हमारा एक धर्म है, यानी उस धर्म में शामिल हो जाइए। वो धर्म कौन सा है? इस्लाम धर्म। तो यानी यहाँ के व्यक्ति धीरे धीरे यानी इस्लाम धर्म में परिवर्तन होना स्टार्ट हो गए और यहाँ के व्यक्ति पूरे रूप से, यहाँ के व्यक्ति पूरे रूप से इस्लाम धर्म में परिवर्तन हो गए। यानी लेकिन पैगम्बर मोहम्मद साहब ने एक उनकी कमियाँ था, क्या कमियाँ था, क्या कमियाँ था, यानी यो जो है पैगम्बर मोहम्मद साहब ने मूर्ति पूजा का विरोध किया करते थे। क्या? मूर्ति पूजा का विरोध किया करते थे, जिसके कारण मक्का से, यानी मक्का के द्वारा ही मदीना भगा दिया गया। मक्का के द्वारा, मक्का के आदमी के द्वारा मक्का से भगाकर मदीना कर दिया गया। यानी मक्का से उनको मदीना जाना ही हिजरी संवत कहलाता है। यानी मक्का से जाना मदीना ही क्या हिजरी संवत कहलाता है। और उस जगह पर एक व्यक्ति मिला, यानी एक संगठन का व्यक्ति था। वो संगठन कैसा था? क्या लुटेरे संगठन था, यानी लुटेरा टाइप के संगठन था, यानी लुटेरा संगठन था। वो मिलकर इस जो यूरोप, ये है यूरोप क्षेत्र है, यूरोप से इंडिया आने का तीन रास्ता था। यानी एक मध्य एशिया से हो, होकर आता था, अरब सागर से होकर आता था और मिस्र से होकर आता था। यानी इंडिया आने का रास्ता यूरोप से तीन रास्ते थे, वो मध्य एशिया, अरब सागर और मिस्र। यानी मिस्र जो क्षेत्र था समुद्री मार्ग था। क्या? मिस्र जो क्षेत्र था वो समुद्री मार्ग था। लेकिन इन लुटेरों के कारण, इन लुटेरों के कारण ये जो तीनों रास्ता था वो ब्लॉक कर दिया गया। क्यों कि ये जो यूरोप वासी थे, यानी व्यापार थे, वो इंडिया से व्यापार किया करते थे, वो सामान जो है लूट लेने का काम करता था। कौन लोग? यहाँ के लुटेरे लोग। इन यहाँ के लुटेरे लोग कौन होता था? इन मोहम्मद गौरी हो गए, ये ऐसे ऐसे ये सब हो गए यहाँ के लुटेरे लोग। तो क्या अब ये जो क्षेत्र है दोस्तों वो बिल्कुल रूप से, ये जो क्षेत्र है ये बिल्कुल रूप से बंद कर दिया गया। तीनों रास्ता है ये लुटेरों के द्वारा बंद कर दिया गया। तो ये यूरोप क्षेत्र है, यूरोप क्षेत्र का एक राजा था जिनका नाम था हेनरी। वो क्या प्रोत्साहित किया यहाँ के व्यापारियों को, ये बोला कि आप व्यापार कीजिए, ये क्या व्यापार कीजिए इंडिया के साथ। तो इंडिया में काली मिर्च जो है विशेष प्रकार का हुआ करता था।
जो कि यहाँ से एक व्यापारी था, यानी यहाँ के व्यापारियों को पता था कि पृथ्वी जो गोल है, क्या पृथ्वी गोल है, तो यहाँ से चलकर, यहाँ से चलकर ऐसे आकर ये समुद्र में विलुप्त हो गया। क्या समुद्र में विलुप्त हो गया वो पता नहीं चला। और एक और व्यक्ति थे जिनको नाम था बार्थोलोम्यू डियाज। क्या? जिनको नाम था बार्थोलोम्यू डियाज, वो चौदह सौ सतासी ईस्वी में निकले। क्या? चौदह सौ सतासी ईस्वी में निकले और यहाँ से पहुंचकर, यहाँ से जो पहुंचकर ये जो है अफ्रीका का दक्षिणतम बिंदु पे पहुंचते हैं। अफ्रीका के दक्षिणतम बिंदु पे पहुंचते हैं और उस जगह का नाम क्या है? उक्ता मासा द्वीप। यानी इस जगह है उक्ता मासा द्वीप पर पहुंचा कौन? बार्थोलोम्यू डियाज। और यहाँ तूफानों को द्वीप कहकर लौट जाते हैं। यहाँ यहाँ से तूफानों को द्वीप कहकर लौट जाते हैं और इसको और क्या बोलते हैं? Cape of good, Cape of Good Hope बोलते हैं। कैप ऑफ गुड होप बोलते हैं, यानी उक्ता मासा द्वीप बोलते बार्थोलोम्यू डियाज जो है यहाँ से लौट जाते हैं। क्या कहकर? तूफानों को द्वीप बोलकर यहाँ से लौट चले जाते हैं। और लौट जाने के कारण ये बोलते हैं कि इंडिया नहीं मिला। क्या? इंडिया नहीं मिला। अब दोस्तों एक और व्यक्ति थे जिनको नाम था कोलंबस, जिनको कोलंबस साहब जो थे यहाँ से चलकर ऐसे निकले, लेकिन ये ऐसे यहाँ से जो चले कोलंबस साहब, लेकिन ये इंडिया नहीं आए। क्या इंडिया नहीं आए? यानी कोलंबस साहब ने, यानी कोलंबस यूरोप जो क्षेत्र है इन लोगों को यहाँ से ये जो क्षेत्र है दोस्तों, इन लोगों इस क्षेत्र को पता नहीं था कि इधर भी लोग रहते हैं, इधर भी लोग रहते हैं। लेकिन कोलंबस साहब ने यहाँ से जो चले से इंडिया ऐसे ना आकर, ऐसे ना आकर इंडिया, ये इधर चले गए। कहाँ? <clears throat> तो अमेरिका चले गए। यहाँ अमेरिका चले गए। तो यानी यहाँ जो कोलंबस साहब पहुँचे चौदह सौ बानवे ईस्वी में, और इनके नाविकों द्वारा बोला कि हम इंडिया की खोज कर दिए। क्या इंडिया की खोज कर दिए? और कोलंबस साहब भी बोलो कि, बोले कि हम इंडिया की खोज कर दिए। तो नाविक बोला कि इंडिया के लोग जो है सांवला हुआ करता था, काला हुआ करता था, लेकिन यहाँ तो गोरे हैं, यहाँ गोरे हैं। तो क्यों? तो इस जगह के व्यक्ति को क्या नाम दिया? रेड इंडियन नाम दिया। यानी रेड इंडियन नाम क्यों दिया? यहाँ के लोग जो गोरे थे, गोरे होने के कारण इनका जो नाक है, गाल है, से लाल हुआ करता था। यानी लाल होने के कारण कोलंबस के नाविकों द्वारा रेड इंडियन नाम दिया गया। क्या? कोलंबस के नाविकों द्वारा रेड इंडियन नाम दिया गया यहाँ के व्यक्तियों को।
यानी देखिए यहाँ जो है ये अमेरिका है, क्या ये जो अमेरिका क्षेत्र है, यानी कोलंबस साहब जो खोज किए थे, और यानी अमेरिका का नाम किसने दिया, यानी अमेरिका का नाम जो है कौन दिया, तो वो अमेरिकी पुसी बैसी बैसो जो नाम का एक व्यक्ति था वो अमेरिका का नाम देने का काम करता है। यानी अमेरिका की खोज किसने किया दोस्तों, तो कोलंबस ने किया, यानी कोलंबस के नाविकों द्वारा किया गया, यानी कोलंबस के नाविकों द्वारा किया गया और कोलंबस द्वारा किया गया। और बोलेगा कि रेड इंडियन जो जनजाति कहाँ पाया जाता है, तो बोलिएगा अमेरिका में। ठीक है दोस्तों, और अमेरिका का नाम किसने दिया, तो अमेरिकी पुसी बैसो ने व्यक्ति ने यानी नाम दिया अमेरिका का। अब दोस्तों एक और व्यक्ति थे जिनका नाम था वास्को डी गामा, यानी यूरोप से चलकर यहाँ से ऐसे आए थे। कौन? बार्थोलोम्यू डियाज साहब ने चौदह सौ सतासी ईस्वी में यहाँ पहुँच चुके थे दक्षिण अफ्रीका का दक्षिणतम बिंदु पर, यानी उगता महाद्वीप पर पहुँच चुके थे। और वास्को डी गामा फिर यहीं आए और यहाँ से आकर ऐसे डायरेक्ट थोड़ा नहीं इंडिया आ गए। यहाँ यानी इंडिया के एक व्यक्ति थे, उनका नाम था अबुल मानिक, वो भी व्यापार कर, क्या करते थे। वो व्यापार जो है इन व्यापारियों से मिले। कौन व्यापारियों से? वास्को डी गामा साहब से मिले और बोले, यानी वास्को डी गामा साहब बोले कि हमको इंडिया जाना है, तो ये अबुल मानिक साहब बोले कि हम इंडिया के ही व्यक्ति हैं, तो वास्को डी गामा साहब बोले कि तो चलिए। तो यहाँ से अबुल जो मानिक साहब जो हैं से ऐसे से ऐसे जाकर इंडिया जाते हैं केरल में। यानी वास्को डी गामा ने चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में, यानी एन सी आर टी के तहत देता है दोस्तों बीस मई और विकीपीडिया के अंतर्गत देता है सत्रह मई, यानी हम मानेंगे एन सी आर टी को ही, यानी बीस मई चौदह सौ अंठानवे को वास्को डी गामा ने कालीकट, यानी केरल के एक जगह है कालीकट, वहाँ पहुँचे थे। यानी कालीकट के और कोई स्थान है, यानी उस स्थान का नाम है यानी कपट डाबू, यानी कपट जो डाबू है जगह है वो केरल में उस जगह पे पहुँचे। ठीक है, यानी उस जगह इंडिया का एक राजा हुआ करते थे जिसका नाम था जमोरिन। यानी वास्को डी गामा का जोरदार से स्वागत किया। कौन? जमोरिन ने। क्या? जमोरिन ने जोरदार से स्वागत किया। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ से क्वेश्चन क्या हुआ, यानी वास्को डी गामा ने समुद्री, नई समुद्री मार्ग की खोज किया। दोस्तों क्या? नई समुद्री मार्ग, यानी यहाँ से दोस्तों एक नया समुद्री मार्ग हुआ, हुआ ना दोस्तों। तो क्या ये जो है नया समुद्री मार्ग है, ये जो यूरोप से होकर वास्को डी गामा साहब ने ऐसे यहाँ अफ्रीका से होकर ऐसे इंडिया की खोज कर दी है। ठीक है, यानी नई समुद्री रास्ता की खोज की है, समुद्री द्वारा नए रास्ता की खोज किए थे। कौन? तो वास्को डी गामा ने। दोस्तों आज का क्लास यहीं रखते हैं। आपको अगर अच्छा लगा तो आप सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और कमेंट ज़रूर करें कैसा आपको आगे जो है लिखाने का काम करेंगे और जो है कंटेंट द्वारा आपको लिखाएँगे और कंटेंट आपको देंगे। ठीक है दोस्तों, थैंक.